Hi everyone, thanks for watching me again, Kritika here. आज आप सबके साथ यहाँ पर मैं शेयर करने वाली हूँ karvachauth के लिए बहुत ही आसान मेकअप लुक। कैसे आप घर पर अपने कुछ ही प्रोडक्ट से एकदम न्यू दुल्हन जैसा मेकअप कर सकते हैं कि सब लोग आपको देखते रह जाएं, आप एकदम चांद जैसे नज़र आएँ। तो यहाँ पर ये जो मैंने लुक शेयर किया है step by step makeup tutorial आपके साथ शेयर करूँगी और ये है फाइनल लुक। अगर आप न्यू ब्राइड हैं और अगर आप कोई वेडिंग फंक्शन पर इस लुक को क्रिएट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। वीडियो पसंद आता है फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को like comment share and channel को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स प्लीज़ आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, आप सबका जो प्यार है आप मुझे लाइक एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। एंड ये हेयर स्टाइल मैंने कैसे बनाया था इसका भी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड है, तो आप चेक कर सकते हैं। टू मिनट का हेयर स्टाइल है। सबसे फर्स्ट मैंने मेरे फेस का सी टी एम किया है, मीन्स की क्लेंजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग। और इसके बाद मैं मेरे फेस पर अप्लाई कर रही हूँ प्राइमर। एज ए प्राइमर आप एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास मार्केट का कोई भी अच्छा प्राइमर हो आप उसे यूज़ कर लें। फ्रेंड्स एक चीज़ बोलना चाहूँगी, ज़रूरी नहीं है कि मैं जो प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ सेम आपके पास भी हो। तो ये मैंने सिलिकॉन बेस प्राइमर है एन वाई वे का, वो यूज़ किया है। इसके बाद मैं सबसे फर्स्ट स्टेप यहाँ पर ले रही हूँ, यहाँ पर फाउंडेशन। तो ये मैं एक एस क्यू का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ एंड सेकंड मैंने लैक्मे का ले लिया है। लैक्मे का मोस्टली बहुत ही सस्ता होता है, हर किसी के पास होता है। इसकी कवरेज काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मुझे पसंद है पर्सनली। और मैंने दोनों फाउंडेशन को लेके मिक्स कर लिया है और इसके बाद मैं ब्रश की हेल्प से सबसे फर्स्ट मेरे पूरे फेस पर इसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसे मेरे फेस पर अप्लाई कर लिया है। और पूरे फेस पर अप्लाई करने के बाद हम इसे नेक एरिया तक लेकर जाएंगे। और अभी मैंने इस टाइम ज्वेलरी वगैरह कुछ भी नहीं पहनी है। ज्वेलरी मैं सबसे लास्ट में जब मेरा मेकअप लुक कंप्लीट हो जाएगा तब पहनूंगी। तो सबसे फर्स्ट हमारा जो स्टेप है कि हम फाउंडेशन को पूरे फेस पर अच्छी तरीके से अप्लाई कर लेंगे और इसके बाद हम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंडिंग मस्ट है फ्रेंड्स, ब्लेंडिंग आप जितने अच्छे से करेंगे आपका बेस उतना ही अच्छा तैयार होगा। और इसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ कंसीलर। तो कंसीलर को मैंने मेरी नोज़ पर एंड मेरे चिन एरिया पर इस तरीके से जॉ लाइन से थोड़ा सा ऊपर हट के हमें अप्लाई करना है एंड आई लिड पर हम इस तरीके से अप्लाई कर लेंगे। एंड आईब्रो को डिफाइन करने के लिए इस तरीके से अप्लाई करेंगे, क्योंकि जब हम बेस तैयार करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे आईब्रोज़ हैं बहुत डल हो जाती हैं, तो बाद में हम आईब्रोज़ की फिलिंग भी करेंगे। बट अगर आप इस तरीके से कंसीलर अगर आईब्रोज़ के आसपास अप्लाई कर लेते हैं चिन एरिया में, जिन एरिया को आपको हाईलाइट करना हो या फिर अगर आपके फेस पर बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स हैं तो फिर आप कलर करेक्टर एंड कंसीलर का यूज़ बेस तैयार करने से पहले भी करें। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है ये कॉन्टूर स्टिक और आपके पास अगर पाउडर फॉर्म में है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, या आपको सेम अप्लाई इसी तरीके से करना है नोज़ के आसपास, जॉ लाइन पर एंड फॉरहेड पर। इससे आपके फेस पर एक अच्छा कट शेप मिलेगा। तो मैंने यहाँ पर इसे अप्लाई कर लिया है और अब हम इसे अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंडिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन जितना ज़्यादा आप टाइम देंगे उतना ही अच्छा आपका लुक उभर कर आएगा। तो मैं यहाँ पर इसे अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। ब्लेंडिंग के लिए क्या करना है कि जैसे हमने कंसीलर अप्लाई किया था उसे उसी डायरेक्शन में हम इसे ब्लेंड करेंगे और जो हमारा कॉन्टूर है उसे हम अपोजिट डायरेक्शन में अप एरिया में इसको लेकर जाएंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ ये लैक्मे का फ्लॉलेस पाउडर, कॉम्पैक्ट पाउडर है ये। और आप चाहें तो आपके पास जो भी हो लैक्मे का आप यूज़ करते हैं, या फिर आप नॉर्मल पाउडर जो आता है हमारे पास वाइट टोन का फेस पाउडर, आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर इसे अच्छी तरीके से अप्लाई कर लेंगे पूरे फेस पर, नेक एरिया पर। इससे हमारा बेस जो है सेट हो जाएगा। अब बारी आती है हमारे आई मेकअप की। तो मैंने यहाँ पर एक नॉर्मल सी आई शेडो पैलेट किट ली है। ये आई शेडो पैलेट किट काफ़ी सस्ती है लेकिन अच्छी है, इसके शेड्स जो है बिल्कुल भी फॉल आउट नहीं होते हैं। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले ले रही हूँ लाइट ऑरेंज कलर, जैसे कि मेरी ड्रेस का कलर है तो उसी के अकॉर्डिंग मैं मेकअप करूँगी। और आपको बता दूँ, कभी भी बहुत ज़्यादा अपनी आइज़ में बहुत ज़्यादा कलर फिल मत कीजिए क्योंकि वो इतना अच्छा नहीं लगता है। इसके बाद मैंने रेड शेड पिक कर लिया है, तो मैं इसे आईलेट पर, लोअर लाइन पर इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा बहुत अच्छा I look ready हो गया है। और इसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पर लाइनर। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा लाइनर मोटा लगाएंगे एंड विंग आईलाइनर लगाऊंगी मैं अप एरिया में ले जाते हुए। मैं इस तरीके से मेकअप लुक चैनल पे शेयर करती रहती हूँ, तो थोड़ा सा मेरा हाथ सेट भी है और मैं प्रोफेशनल नहीं हूँ, बस मेरा जो अपना एक्सपीरियंस है वही मैं मेरे चैनल पर शेयर करती हूँ। तो आप इस तरीके से थोड़ा सा केयरफुली अप्लाई करें। तो इसके बाद मैं यहाँ पर लोअर वाटर लाइन पे ये ग्रीन काजल है तो मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ, ये प्लम का काजल है। और इसके बाद मैंने लोअर लैशेस लाइन पर भी थोड़ा सा ऑरेंज कलर लेकर आई शेड्स का फिल कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई कर रही हूँ मस्कारा। मस्कारा से हम अपने आई लैशेस को इस तरीके से कर्ल करते जाएंगे और इसके बाद हम यहाँ पर लोअर लैशेस लाइन पर भी अप्लाई कर लेंगे। इसके बाद मैंने ले लिया है यहाँ पर आईब्रो पैलेट किट, ये वेट एंड वाइल्ड की है। एक वेट एंड वाइल्ड की किट आपकी साल डेढ़ साल चलेगी और आप इसे ऑनलाइन आसानी से ले सकते हैं। मैंने भी इसे ऑनलाइन ही परचेज़ किया था। और आईब्रो को हम अच्छी तरीके से फिल कर लेंगे। और इसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है ब्लश। तो मैं ये बेबी पिंक कलर ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा नेचुरल कलर चाहिए था, बहुत ज़्यादा इस तरीके से लुक क्रिएट नहीं करना था। तो मैंने यहाँ पर ये आ, चीक्स पर अप्लाई किया, नोज़ पर अप्लाई किया एंड इसके बाद मैं ले रही हूँ ये सिल्वर हाइलाइटर। तो मैंने नोज़ पर अप्लाई कर लिया है एंड आइज़ के कॉर्नर पर, चिन पर एंड मैं यहाँ पर अप्लाई कर लूँगी चीक्स पर। एंड इसके साथ ही हम इस थोड़ा सा फॉरहेड पर अप्लाई करेंगे और इसके बाद मैंने अप्लाई कर लिया यहाँ पर लिपस्टिक। तो मैंने ये रेड शेड चूज़ किया है और इसके बाद मैं फेक आई लैशेज़ यूज़ कर रही हूँ। देखना फेक आई लैशेज़ यूज़ करके हमारा जो लुक है कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। तो ये मैंने मार्केट से ही ली थी और इसके बाद मैं अभी दूसरी साइड पे अप्लाई कर लूँगी और ग्लू आपका जितना अच्छा होगा आपके आई लैशेज़ उतनी ही जल्दी फिक्स हो जाएंगे। बस ध्यान रखिए जब भी आई लैशेज़ अप्लाई करें पहले आप लाइनर अप्लाई करें, उसके बाद ही आप फेक आई लैशेज़ अप्लाई करें। इसके बाद हमने यहाँ पर इनको थोड़ा कर्ल कर लिया है। इसके बाद मैं ले रही हूँ मेकअप फिक्सर। मेकअप फिक्सर को हम अच्छी तरीके से ब्यूटी ब्लेंडर पर इस तरीके से लेकर अप्लाई करेंगे और हम इसे टैप टैप करते जाएंगे। इससे हमारा मेकअप जो है लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। और अब बारी आती है ज्वेलरी पहनने की। तो ये जो ज्वेलरी मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, मैं आपको बता दूँ मोस्टली मैं सारी ज्वेलरी जो है फ़्लिपकार्ट से ही परचेज़ करती हूँ, क्योंकि मुझे फ़्लिपकार्ट पर बिलीव है। फ़्लिपकार्ट का आज तक मेरा कोई भी प्रोडक्ट ऐसा बेकार नहीं निकला है कि मुझे रिटर्न करना पड़े। और ज्वेलरी वगैरह सब बहुत अच्छी आती है, तो मुझे फ़्लिपकार्ट ज़्यादा पसंद है। और एक मैंने यहाँ पर ये पर्ल का लॉन्ग सेट पहन लिया है एंड इसके साथ ही मैं यहाँ पर एक और एक सेट पहनूंगी। और आज जो मैं ज्वेलरी यूज़ कर रही हूँ, देखिए सेट के चक्कर में मेरी आई लैशेस निकल गई, तो मैं इसको भी सेट कर लेती हूँ थोड़ा सा। ये अपनी जगह से हट गई, लेकिन मैंने जो ग्लू यूज़ किया है वो बहुत अच्छा है। ये जैसे ना प्रॉब्लम नहीं होती है, अगर थोड़ा सा हटा भी था तो मैं इसे सेट कर दूँगी। और इसके बाद मैं यहाँ पर इसे सेट कर लूँगी। इसके बाद सेट सेट हो चुका है हमारा। <laughs> इसके बाद हम यहाँ पर ले रहे हैं इयररिंग्स। तो मैं इन इयररिंग्स को पहनने वाली हूँ। ये मुझे बहुत पसंद है, ये मेरे मोस्ट फेवरेट इयररिंग्स हैं और जब भी मैं पहनती हूँ कहीं बाहर जाऊँ तो ये सबको बहुत पसंद आते हैं, इतने प्यारे हैं। और इनको भी मैंने फ़्लिपकार्ट से ही लिया था। जितनी भी ज्वेलरी मेरे पास है मेरी सारी फ़्लिपकार्ट की ही ज्वेलरी है। और कुछ चीज़ें हैं मेरे पास मीशो से जो मैंने ली हैं, बट वो कुछ ना कुछ उसमें प्रॉब्लम ही आई होगी मेरे पास अभी तक। तो ये देखिए मैंने सेट वगैरह पहन लिया, मांग टीका पहन लिया एंड सेट पहन लिया है। ये मैंने नथ है मेरे पास, ये भी पर्ल से ही बनी हुई है। सारी ज्वेलरी में मेरे पर्ल लगा हुआ है, मांग टीका, नथ, इयररिंग्स, गले में जो दो सेट है उनमें भी पर्ल है। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से फाइनली मैं रेडी हो चुकी हूँ। नथ मुझे अच्छी नहीं लग रही थी इसलिए मैंने उसे हटा दिया। आपको कौन सा लुक ज़्यादा अच्छा लग रहा था मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। और दुपट्टा जो है मैंने कुछ इस तरीके से फैला के लिया हुआ है, मुझे इस तरीके से बहुत अच्छा लग रहा था। और उम्मीद करती हूँ आप सबको भी ये लुक पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स अपना जो प्यार है मुझे आप मेरे वीडियो को लाइक करके एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके दीजिए और मुझे एक प्यारा सा कमेंट भी कीजिए।
और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मिलूंगी मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। साथ ही आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी instagram id है Beauty with Kritika, जहां पर मैंने इस लुक में काफ़ी अच्छी अच्छी रील्स शेयर की हैं। I hope आप सब वहां पर मुझे ज्वाइन करना चाहेंगे। अगर आप चाहें तो उन रील्स को वहां पर एंजॉय कर सकते हैं। Thanks for watching me guys. मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।